गर्ल्फ्रेंड होता जी तब गर्ल्फ्रेंड होता है कि और ये तीनों मेरी गर्ल्फ्रेंड है तो इनके लिए कुछ बोलना चाहूंगा कि गर्ल्फ्रेंड को अपने पलकों पर बिठा लो कि गर्ल्फ्रेंड को अपने पलकों पर बिठा लो और देकर खुची इनके सारे गम चुरा लो कि गर्ल्फ्रेंड को अपने पलकों पर बिठा लो रूबी भिया और इनके देकर खुची इनके सारे गम चुरा लो इसे भ्यार करो इतना इसके सहली के सवने कि इतके सहली भी बोले यार मुझे भी पटालो पटालो इन लड़कियों से महबबत करना जरा सोच समझ कर इन लड़कियों से महबबत करना जरा सोच समझ कर क्योंकि दीखती है हीर की तरह लगती है खीर की तरह आप दिल में चुपती है तीर की तरह जब यहीं वेवफा हो जाएगी छोड़ जाएगी फिर फकिर की तरह बिलकुल भाई साहब और मैं आपको बतादू मुझे पहले से ही पता है ये जो लरकियों के पाल होते हैं ये लर्कों को फसाने के जाल होते हैं, ये जो लर्कों के बाल होते हैं, फूद चूस लेती हैं सारा लर्कों का, तभी तो इसके होड़ लाल होते हैं, तभी तो इसको होड़ लाल होते हैं, जब हमारा इरादा होता है, तो ओरिजिनल लाली लगाते हैं, मगर आपसे कहना चाहेंगे कि पान खाना, मिस्सी लगाना, जुल्फें बनाना छोड़ दो और इन्हों ने कहा कि लड़कों के फ़साने के जाल होते हैं तो ऐसे नजरे ना मिला हम से किदर देख ऐह ही रो तो ऐसे नजरे ना मिला हम से वरना आखो ही में बस लेंगे अरे जाओगे कहां बच कर तुम इन जुल्फों में जो गस लेंगे इसलिए बच्चा कहता है दोस्तों जिन्दगी में कभी प्यार मत करना हो भी जाए तो इनकार भी मत करना जिन्दगी में कभी प्यार मत करना हो भी जाए तो इनकार भी मत करना निभा सको तो निभाना उसना पर चल करना वर्दा किसी लर्की का जिन्दगी बरबान मत करना पर बाद नहीं करेंगे आब बाद करेंगे मैं कहना चाहूंगा कि प्यार करना हा, तो किसी एक से करो, और हो सके तो नेक से करो, जब तक ना मिले सची मुहबद तुमें, कम स्कम स्राय तो हर एक से करो. कि पा कईप दंगो मिले ard donc एक ना कि भी संद्री नेक साले तो हर बॉटिंग किसी के साथ, व्यार यहां। तुछ शन्यूझे के साथ, और किस क्किंटे की तरह ख़लता था मुहाब शथका खेल, बैटिंग इस आथा बॉलिंग किसी के साथ, छड़ देजे छड़ देजे बच्ची है बच्ची है लेकिन पता नहीं किसी से बच्ची है